नमस्कार दोस्तों, Main Madhya Pradesh Bol RahaHoon. कल आपने सुनी अर्जुन सिंह सरकार की कहानी। आज सुनिए वोरा के सीएम बनने के बाद कैसे चला कुर्सी का खेल। शब्द हैं माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति दीपक तिवारी के। मेरी धरती पर साल 1985 में जब नई सरकार बनी तब Congress को 250 सीटें मिली, जिसमें 200 से ज्यादा नए चेहरे थे। madhya pradesh की राजनीति में अर्जुन सिंह का गुट सर्वशक्तिशाली हो चुका था। उनके प्रतिद्वंदी के तौर पर शुक्ल बंधु, माधवराव सिंधिया और मोतीलाल वोरा थे। ऐसे में प्रदेश का सत्ता संतुलन बनाने की गरज से Congress हाईकमान ने मोतीलाल वोरा को मुख्यमंत्री बना दिया। सिंधिया को तब Congress में आए मात्र छह साल ही हुए थे। वैसे कहते हैं कि मोतीलाल वोरा को मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह के कहने पर बनाया गया था, लेकिन जैसे ही अर्जुन सिंह पंजाब के मामलों में व्यस्त हुए, वोरा ने राज्य में अपनी जड़ों का विस्तार शुरू कर दिया। कभी राजनांदगांव बस स्टैंड पर टिकट मैनेजर और पार्षद रहे वोरा शुरुआत में प्रजा सोशलिस्ट पार्टी के नेता थे। वोरा ने आते ही अर्जुन विरोधी लोगों को महत्वपूर्ण शासकीय पदों पर बैठाना शुरू किया। उन दिनों वोरा और सिंधिया मिलकर राजनीति करते थे, लेकिन अर्जुन सिंह गुट के विधायकों की रोज होने वाली धमा चौकड़ी और दिल्ली दरबार में उनके खिलाफ बनाए जाने वाले वातावरण के कारण वे तीन साल ही मुख्यमंत्री रह पाए। इस दौरान अर्जुन सिंह को पंजाब में राज्यपाल के बाद Congress का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बना दिया गया था। इसके बाद वे दक्षिण दिल्ली से सांसद और केंद्र में मंत्री भी रहे। अर्जुन सिंह हर हाल में वापस madhya pradesh आना चाहते थे। अंततः उन्हें जनवरी उन्नीस सौ नवासी में मुख्यमंत्री बनाकर भेजा गया। मोतीलाल वोरा को केंद्र में मंत्री बनाया गया। अर्जुन सिंह मुश्किल से एक साल ही मुख्यमंत्री रह पाए कि उनके विरुद्ध चुरहट लॉटरी कांड का मामला सामने आ गया। इसमें भाजपा के कैलाश जोशी ने उनके विरुद्ध हाईकोर्ट में मुकदमा लगाया। इसके बाद जांच कमीशन बैठा। मामला देश भर में इतना सुर्खियों में रहा कि अर्जुन सिंह को इस्तीफा देना पड़ा। इस बार राजीव गांधी ने माधवराव सिंधिया को मुख्यमंत्री बनने के लिए भोपाल भेजा, लेकिन तब अर्जुन सिंह का गुट इतना भारी और उग्र था कि सिंधिया को मुख्यमंत्री नहीं बनने दिया गया। ये टी सिंधिया के पुत्र ज्योतिरादित्य भी अपने मन में तब तक रख रहे जब तक वे भाजपा में नहीं चले गए। जब माधवराव के नाम पर विधायकों में सहमति नहीं बनी तब फिर से एक बार वोरा को गद्दी सौंप दी गई। जब वोरा मुख्यमंत्री बने तब चुनाव मात्र पंद्रह महीने दूर थे। सज्जनता की प्रतिमूर्ति वोरा पर उस समय वही आरोप लगे जैसा कि किसी भले राजनीतिज्ञ के साथ होता है। वे गुटबाजी को संभाल नहीं पा रहे थे और Congress हाईकमान को लगा कि वे चुनाव नहीं जिता पाएंगे। तब दिसंबर उन्नीस सौ नवासी में राजीव गांधी ने ऐसा फैसला किया जिसकी किसी को उम्मीद नहीं थी। उन्होंने Congress से बाहर चल रहे श्यामाचरण शुक्ल को अचानक प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाकर भेज दिया। शुक्ल अब तक चौंसठ साल के हो चुके थे। आते ही उन्होंने प्रशासनिक कसावट के लिए आपकी सरकार आपके द्वार योजना आरंभ की, लेकिन तीन महीने में वे कुछ नहीं कर सके और सरकार उनके द्वार से भाजपा के दरवाजे चली गई।
पिछले पांच सालों में Congress की गुटबाजी और अंदरूनी कलह का इतना विकराल स्वरूप लोगों ने देखा कि वे इससे चिढ़ गए। दूसरी तरफ भाजपा में पटवा सारंग ठाकरे की जोड़ी ने बहुत होशियारी से अपना चुनाव अभियान Congress पर ही केंद्रित रखा। उस चुनाव में किसान कर्ज माफी की घोषणा भाजपा के लिए जीत की गारंटी बनकर आई। इस बार पटवा जब मुख्यमंत्री बने तब उनकी उम्र छियासठ बरस थी। पटवा का शपथ ग्रहण समारोह क्यों हुआ मशहूर और कैसे रहा उनका शासन, सुनिए कल बारहवें भाग में।